बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा, P R C five lecture number one इसलिए लिखा है क्योंकि हमारे इससे पहले रिकॉर्डिंग का ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं है, लेकिन चूंकि आज बच्चे अवेलेबल उतनी क्वांटिटी में नहीं हैं, सो हम इसको रिकॉर्ड करें। हमारा जो स्टार्टिंग चैप्टर है that is chapter number eight, human resource strategy के हवाले से। <clears throat> जिसमें मैं हर चैप्टर के शुरू में एक खुलासा बताता हूँ कि यार इस चैप्टर में हम पढ़ने क्या वाले हैं। तो पहले एक चीज़ समझा दूँ, ऑर्गेनाइजेशन जो भी हो, देखो दो ही तरह के बिजनेस है ना, या तो गुड्स में हो या सर्विस में हो, दो ही तरह के बिजनेस कर रहे हो, तो दोनों में ह्यूमन रिसोर्स की ज़रूरत पड़ती है। हाँ, इंपॉर्टेंस जो है ना, आपको वैसे दोनों इंडस्ट्री में ह्यूमन रिसोर्स की इंपॉर्टेंस नज़र आती है। आपका लेबर काम ना करे या अच्छा एफिशिएंट एम्प्लॉय ना हो, आपकी प्रोडक्शन की वो क्वालिटी आ ही नहीं सकती, आप जितना मर्जी अच्छा रॉ मटेरियल इस्तेमाल कर लो। और सर्विस इंडस्ट्री की बात करोगे, वहाँ पे तो अपेरेंट फैक्टर ही यही है। मतलब लाइक अगर मैं बहुत इजी एग्जांपल दूँ तो चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म जो है उसमें एक्चुअली में किस चीज़ के पैसे ले रहे हो? क्वालिटी ऑफ सर्विस के। तो जितना ह्यूमन रिसोर्स तुम्हारा क्वालिफाइड होगा, कॉम्पिटेंट होगा, स्किलफुल होगा, उतना ही क्वालिटी ऑफ वर्क इंप्रूव होगा। <clears throat> सो, <clears throat> बहुत कम इंडस्ट्रीज हैं, वैसे मेरा चूंकि मेरा भी अपना एक एक्सपीरियंस रहा, बहुत कम इंडस्ट्रीज हैं पाकिस्तान में जो ह्यूमन रिसोर्स को अपना एसेट समझती हैं, और आपको नज़र आएगा कि वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट के लिए क्या-क्या किया जा रहा है। मतलब कि आपको उनके बेनिफिट से मॉनिटरी, नॉन मॉनिटरी, आपको इस तरह की चीज़ें रियलाइज़ होंगी कि हाँ, इनके लिए जो इम्पोर्टेंस है ह्यूमन रिसोर्स की वो बहुत ज़्यादा है। जैसा मैं अगर कहूँ कि मैं कुछ इंडस्ट्रीज़ में अगर जानूँ तो वो क्या समझते हैं, वो समझते हैं शायद पैसा दे दिया that's enough, अब हमने इस एम्प्लॉय को ख़रीद लिया। और एम्प्लॉय क्या कर रहा होता है बेचारा, मैं इतना बता दूँ, कोई भी, जैसा मैं हमेशा कहता हूँ, जॉब जो है वो कोई कब्र तो है नहीं कि एक दफ़ा दफना दिया तो आप निकल नहीं सकते। जब उसका जब उसका दा लगेगा वो भाग जाएगा। अगर वो आपसे आपकी ऑर्गेनाइजेशन को अपनी ऑर्गेनाइजेशन नहीं समझ रहा, वो जिस दिन उसका दा लगेगा वो भाग जाएगा। वो बेशक मैं कहता हूँ पाँच हज़ार का ही डिफरेंस क्यों ना हो, वो चला जाएगा। एम्प्लॉय रिटेंशन, या जिसे हम कहते हैं कि एम्प्लॉय आपके पास क्यों टिकेगा, क्यों आपके पास रहेगा, सो उसको अदर चीज़ें भी चाहिए other than the monetary benefit. Some time वो मॉनिटरी की लालच में होता है, सम टाइम नॉन मॉनिटरी के लालच में होता है। ह्यूमन बीइंग है, कुछ के लिए पैसा इंपॉर्टेंस है और कुछ के लिए पैसे के अलावा पावर इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है पैसा इंपॉर्टेंट नहीं, पावर भी इंपॉर्टेंट है। जैसा फॉर एग्जांपल मैं अब एक बात कहूँ कि अगर फॉर एग्जांपल किसी इंडस्ट्री के अंदर मैं, जैसा मैं एक ऑर्गेनाइजेशन में काम करता, मैं बड़ी दफ़ा नाम भी लिया उसका, अब उस ऑर्गेनाइजेशन में मॉनिटरी बेनिफिट्स तो एक तरफ, नॉन मॉनिटरी बेनिफिट में बहुत सी चीज़ें थी, जिसमें से एक चीज़ बोल रहा हूँ सिर्फ कि वो सब एम्प्लॉयज़ को फोर्स करते थे कि अपनी हेल्थ का ख्याल रखो, because उनका ख्याल था कि हेल्दी माइंड होगा तो हेल्दी वर्कर होगा, और हेल्दी वर्कर होगा तो क्वालिटी ऑफ सर्विस जो होगी वो हमारी इंप्रूव होगी। अब उन्होंने क्या किया, उन्होंने शेप्स की मेंबरशिप ली, हर एम्प्लॉय के बिहाफ पे वो लोग ten thousand rupees per person per month pay करते थे शेप्स को, और एम्प्लॉय को फोर्स किया जाता था जाओ जाके एक्सरसाइज करो, आफ्टर ऑफिस बिफोर ऑफिस, जैसे तुम्हारा दिल करे, but you have to be there for at least twenty days out of thirty. मतलब आपने तीस दिनों में से बीस दिन करना, नहीं तो ऐसी की तैसी, वरना फिर एक मज़े की पेनल्टी होती थी कि आपकी सैलरी से पूरी वो काटेंगे जो उसकी रीज़न कि ताकि एम्प्लॉय को फोर्स किया जाए कि यार आप एक्सरसाइज करो, ज़रूरी है बॉडी के लिए, हेल्दी माइंड के लिए ज़रूरी है। सो ह्यूमन रिसोर्स को जो जितना अच्छा समझता है वो उन पर उतना इन्वेस्ट करता है। जो एसेट ही नहीं समझता उसके लिए, जिसके लिए, जिस एम्प्लॉयर के लिए ये इंपॉर्टेंट है कि यार ये दो लोग काम करें, मैं इन दो को उठा के किसी और दो से काम करा लूँगा, जो कि गंदी सोच है एक, इनफैक्ट ये ट्रेडिशनल सोच थी जो पुराने बिजनेसमैन के अंदर थी और आज भी वही कैरी कर रहे हैं उनकी औलाद भी, कि ये दो एम्प्लॉय काम करें ना छोड़ जाएंगे तो क्या होगा, हम दो नहीं रख लेंगे। बट ये बात शायद भूल जाते हैं कि क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट वो नहीं रहती या क्वालिटी ऑफ सर्विस वो नहीं रहती। तो जो जितना एम्प्लॉय को अच्छा समझता है वो उतनी उसके ऊपर एफर्ट करता है, ठीक है। और एक और चीज़, अच्छा एम्प्लॉय नहीं मिलता आपको, ये मुश्किल काम है। देखो आप एक सीवी, एक एप्ली, एक जॉब एडवर्टाइज करो, आपके पास हंड्रेड प्लस सीवीज आएंगी, लेकिन उनमें से काम के दो तीन लोग होंगे, काम के दो तीन लोग, आपको शायद इससे भी ज़्यादा आए हैं, तो मैंने बहुत कम बता दिया ना हंड्रेड। आप शायद एडवर्टाइज प्रॉपरली करो तो आपको शायद दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ सीवीज आ जाएंगी रेलिवेंट, लेकिन उनमें से काम के लोग दो तीन होंगे, आपको इंटरव्यू में पता चलेगा अच्छा है। इतने लंबे हायरिंग प्रोसेस से गुजरने के बाद पता चलता है ये एम्प्लॉय काम है। और समटाइम्स इंटरव्यू एक टूल है ना टू डिटरमिन कि यार ये बंदा अच्छा है या नहीं। Sometime people fake it, human being है ना, फेक कर लेता है उसको, यानी वहां पे जो प्रेजेंटेशन देता है वो डिफरेंट होती है, और जब एक्चुअली उसके साथ आप काम करना शुरू करते हो वो डिफरेंट होता है। वो पर्सनैलिटी के बिल्कुल अगेंस्ट होता है जो पर्सनैलिटी उसने इंटरव्यू में शो की होती है। <clears throat> मैंने लाइफ में मल्टीपल इंटरव्यूज किए, उसमें <clears throat> कभी दफ़ा ऐसी भी हायरिंग हुई है कि मुझे लगा यार इससे बेस्ट रिसोर्स नहीं मिलेगा इस पोजीशन के लिए, बट लेटर ऑन जब उसके साथ तीन महीने काम किया, आई रियलाइज कि यार ये गलती हो गई है, इसने इंटरव्यू फेक किया, इंटरव्यू फेक। अब आप उसे निकाल भी नहीं सकते, अब आपको उसके साथ ही काम करना है। ऑर्गेनाइजेशन की पॉलिसी है ना, ऐसे आप हर हर बंदे को निकाल, सो हम डिसमिसल नहीं करते, लेकिन अब आप गलत में हो गए यार, ये तो नुकसान हो गया, ये तो इंटरव्यू के बाद पता ही नहीं, इंटरव्यू में इसने फेक किया था ये बातें सारी, बातें फेक होती हैं, एटीट्यूड फेक होता है, आप अपने आप को प्रेजेंट बहुत अच्छा कर देते हो या ओवर रेटेड कर देते हो, ठीक है। सो <clears throat> इस लंबे से प्रोसेस जिसकी एक कॉस्ट है, देखो हायरिंग प्रोसेस की एक कॉस्ट है, मानो या ना मानो, मैं वहां पे अगर आठ घंटे की ड्यूटी कर रहा हूँ ऑर्गेनाइजेशन के अंदर और अब मुझे <clears throat> कहा जाए ये इंटरव्यू करना है, मैंने उस इंटरव्यू प्रोसेस के अंदर से अपने दो घंटे बर्बाद कर दिए, सो वो इतना टाइम लग ही जाता है आप इंटरव्यू प्रोसेस में हो तो दो ढाई घंटे मैंने बर्बाद कर दिए। उस दो ढाई घंटे का ऑर्गेनाइजेशन ने मुझे पे किया, ऑब्वियसली मेरी सैलरी में उसका हिस्सा है, प्लस उसके अलावा मैं अपने सारे काम छोड़ के वो काम कर रहा हूँ, इसका मतलब मेरे रूटीन टास्क भी डैमेज हुए हैं, डिस्टर्ब हुए हैं, ऐसे ही है। बट इन तमाम के बाद आपको पता लगे एम्प्लॉय ऐसा रखा है जो पूरा हीरा है, ठीक है, पहुंची हुई हस्ती है, ठीक है, शगुफा है पूरा, तो क्या फायदा हुआ इस पूरे हायरिंग प्रोसेस का। इसलिए आपके जो पुराने लोग होते हैं, ये मेरे से बटन प्रेस हुआ, कोई इशू तो नहीं हुआ वॉइस को, ओके, जो <clears throat> आपके पुराने जो अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है वो अपने एम्प्लॉय को जाने नहीं देती, वो कोशिश करती है कि अगर एक एम्प्लॉय सपोज वहां पे एक रिजाइन करता भी है ना, रिक्वेस्ट करता है कि I am leaving, एक प्रॉपर मैनर होता है जिसमें आप एक महीना पहले नोटिस दे दो that you are leaving, ताकि वो लोग अरेंजमेंट्स कर लें। That's a ethical way या बिजनेस प्रैक्टिस ये है कि आप एक महीने का प्रायर नोटिस देते हो। कुछ ऑर्गेनाइजेशन में दो महीने का भी होता है। अगर आप एक महीने का नोटिस दो और ऑर्गेनाइजेशन को पता लगे यार ये जा रहा है, अगर ऑर्गेनाइजेशन आपको इतना इंपॉर्टेंट समझती है तो वो आपको फिर बार्गेन करती है। वो कहती है यार क्या मसला है, ऐसा क्या वजह है कि आप छोड़ के जा रहे हैं? अच्छा आप बताओ पैसे की रीज़न है कि कोई और आपको अच्छी ऑफर कर रहा है? नहीं पैसा तो नहीं है, बस मैं एनवायरनमेंट एनवायरनमेंट में ऐसा क्या चेंज कर सकते हैं जिसकी वजह से आप यहाँ से छोड़ के जा रहे हो? आप हमारे की रिसोर्स हो, हम उसको रिटेन, हम आपको रिटेन करना चाहते हैं। तो अगर आपका पैसों, अक्सर ऐसा होता है आपका अगर पैसों का, क्योंकि पाकिस्तानी अवाम है ना <clears throat> mostly पैसों पे मूव कर जाती है, एक अच्छी जगह भी छोड़ जाती है कि पैसे कम मिल रहे हैं या पैसे कहीं और से ज़्यादा मिल रहे हैं। सो, उस केसेस में वो कहते हैं अच्छा ठीक है, we will try to close the margin, we try to manage the margin, जो डिफरेंस मिल रहा है आपको से दस हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, हम उसको कवर अप कर लेते हैं। आप ऐसा करें आप हंड्रेड परसेंट लें, हमसे फिफ्टी परसेंट ले लें इंक्रीज और रह जाएं इधर ही। से पच्चीस हज़ार आपको इंक्रीज मिल रहा है, आप हमसे पंद्रह ले लो यार, यहीं रुक जाओ, हर चीज़ सेटल है ऑलरेडी। तो आप भी फिर देखते हो यार अच्छा हाँ कंफर्ट जोन तो है, चलो रुक जाता हूँ। अगर अच्छा एम्प्लॉय हो तो <clears throat> move कर ले, नहीं करता। <clears throat> सो एक लॉयल्टी चेन होती है, लॉयल्टी चेन बोलते हैं, जंजीर आपने डाल के रखनी है। देखो कोई भी इतना अच्छा नहीं है जो पैसों की जंजीर पे, बहुत कम लोग हैं कि जो पैसों की जंजीर पे रुक के रुक के बैठते हैं। जैसा फॉर एग्जांपल मैं पैसे इतने फेंकूं कि कहीं और से नहीं मिलने, तो अगर वो बंदा इनकम्पिटेंट है तो वो समझेगा कि हाँ यार जितने पैसे मैं ले रहा हूँ इससे ज़्यादा मार्केट नहीं देने वाली, तो वो रुक जाएगा। से मैं कहता हूँ, मैं आपको अगर लगे कि आपकी, सपोज मैं कहूँ कि मैं बुरी बात करने लगा, आपको लगे कि आपकी औकात जो है वो लाख दो लाख रुपए वाली है और आपको एम्प्लॉयर दस लाख रुपए ऑफर कर दे, अब आप कहीं और नहीं जाओगे, आपको पता मार्केट में दस लाख मुझे कोई और नहीं देगा। हाँ ये पैसों के ऊपर आप रोक लेते हो, मॉनेटरी बेनिफिट के ऊपर कम समटाइम्स रिस्ट्रिक्ट कर लेते हो, ये, लेकिन ये लॉयल्टी चेन नहीं होती। कोई उसको आज बारह लाख ऑफर करेगा, बल्कि साढ़े दस लाख या ग्यारह लाख ऑफर करेगा, वो चला जाएगा। <clears throat> Loyalty chain वो है कि जब उसको वो डिज़ायर बेनिफिट्स ना मिल रहे हों या वो उसको वो बेनिफिट जो मार्केट दे सकती है वो ना मिल रहे हो, बट वो स्टिल उसी ऑर्गेनाइजेशन में रहे, उसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ बाउंड रहे। There may be other factors, there are actually other factors जो कि उसे रोक के रखते हैं, वरना तो वो कब का चला जाता। और कंफर्ट जोन नहीं होता वो factor, there are multiple factors, there may be in fact क्या क्या हो सकते हैं, जैसा मैं मल्टीपल बताता हूँ। आपके एम्प्लॉयर का एटीट्यूड आपसे बहुत अच्छा है, वो आपको रिस्पेक्ट बहुत देता है, वो आपके काम को अप्रिशिएट करता है। ये अब इसमें पैसे तो नहीं मिल रहे, शाबाशी में कौन से पैसे? लेकिन मैंने बड़ी दफ़ा देखा है जब मैंने अपने एम्प्लॉय को, जब सबॉर्डिनेट को, एम्प्लॉय मीन्स सबॉर्डिनेट को मैंने अप्रिशिएट किया, क्योंकि कुछ लोग बहुत अच्छा काम करते हैं, आपको अप्रिशिएट करना चाहिए, और मैं कंजूस नहीं हूँ उस मामले में कि अप्रिशिएट। सो मैं जब भी देखा कि मैंने अगर उसको अप्रिशिएट किया, अगली बार वो उससे डबल अच्छा काम करके लेके आया। भाई मैंने कौन से पैसे दे दिए उससे, मैं तो एम्प्लॉयर भी नहीं हूँ, मैं तो उसका सिर्फ इमीडिएट सुपर सुपरवाइजर हूँ।
मैंने उसको सिर्फ इतना कहा यार वाह क्या खूबसूरत काम करके लाया यार, दिल खुश हो गया। अब मैंने इतनी सी बात की और उसका सीना चौड़ा कि यार ये तो कमाल कर दिया, सलमान साहब ने हमारी तारीफ कर, बात समझ आ रही है। और ये हर जो सबऑर्डिनेट है उसके लिए उसके बॉस की यही हालत है, उसके सुपीरियर की <clears throat> यही इंपॉर्टेंस है। चंद वर्ड्स, इसे हम फीडबैक कहते हैं, <clears throat> चंद वर्ड्स, अच्छा फीडबैक एम्प्लॉय ट्रिगर कर देता। एम्प्लॉय कहता मैं इससे अगली बार मैंने एक घंटा लगाया, मैं दो घंटे लगाऊंगा, एक एक्स्ट्रा लगा लूंगा, बट लगा के काम इससे भी अच्छा करके दूंगा। बात समझ आ रही है मैं क्या कहता हूँ? इससे ये हैं वो लॉयल्टी चेन्स जो मैंने जिक्र किया कि अभी आप रोके रहते हो, आप कहते हो यार इतना तो प्यार करता है, इतना तो तमीज़ से बात करता है, इतनी तो इज्जत देता है, तो बस फिर क्या मसला है, फिर कहीं क्यों जाना है। अच्छा छुट्टी मांग तो छुट्टी दे देते हैं, ठीक है, कोई इमरजेंसी आती है, मेरे कोई मुझे कोई दुख आता है ज़िंदगी में तो मुझे कंसोल करते हैं, ठीक है, कोई परेशानी आती है तो उसका उसको सॉर्टिफाई रेक्टिफाई करते हैं। मेरी बात समझ आई? सो ये वो फैक्टर्स हैं जो शायद अदर देन मॉनिटरी। फिर फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ टाइम, जिस तरह मेरी ऑर्गेनाइजेशन में था कि यार आप जब मर्जी आओ, आप सुबह जब मर्जी आओ, नौ बजे आओ, दस बजे आओ, ग्यारह बजे आओ, आपकी मर्जी, फ्लेक्सिबल है, बट इलेवन टू टू में सब मौजूद होने चाहिए, इलेवन टू टू की स्लॉट में। और फिर बाकी क्या करें, बाकी जब आप लोग पाँच बजे जा रहे हैं, आप छः बजे चले जाओ। आप कोई कहता नहीं था आपको कि आप पाँच बजे क्यों जा रहे हो, लेकिन कहते थे कि आप छः बजे चले जाओ। Be ethical, employee should be ethical, employer ethical है तो एम्प्लॉय को भी एथिकल होना चाहिए। तो एम्प्लॉय कहता था अपने फिर आप छः बजे चले जाओ, और अगर आप सुबह दस ग्यारह बजे आए हो तो आप सात बजे चले जाओ, आपकी मर्जी, फ्लेक्सिबिलिटी है ना, आप कर लो क्रिएट, सुबह काम है सुबह काम करके आ जाओ, क्या फर्क पड़ता है। सो ये वो फैक्टर्स हैं जो आपको मूव करने से रोकते हैं। मेरे एक एच ओ डी है, उनको सोहेल साहब थे, उनको अक्सर वो एक बात कहते थे कि मार्केट मुझे इससे ज़्यादा थ्री टाइम्स फोर टाइम्स ज़्यादा पे कर सकती है, बट यार मैं यहाँ से मूव नहीं कर सकता, मेरे साथ चीज़ें अलाइन हो चुकी हैं। वो उनका कंफर्ट जोन नहीं था, वो वही सारे फैक्टर्स थे नॉन मॉनिटरी जो उन्हें रोके रखते थे कि यार नहीं नहीं ये ऑर्गेनाइजेशन बहुत अच्छी है, लोग बहुत अच्छे हैं, रिस्पेक्ट देते हैं, चलो यहीं पर रुकता हूँ, ठीक है। ऑल्दो वो उन्हें नज़र आ रहा था कि ये है वो मॉनिटरी बेनिफिट ज़्यादा मैं फोर टाइम ज़्यादा मिल सकते हैं, but he is not going, is not leaving the, he was not not actually leaving the firm, और अभी आज भी नहीं छोड़ा वो ऑर्गेनाइजेशन को। Reason, he is happy there, वो सुबह खुश होके आते हैं ऑर्गेनाइजेशन में कि मैं इस ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा हूँ, अपनी ऑर्गेनाइजेशन सी फील आती है। ये है लॉयल्टी चेन्स। ये सारी बातें मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इस लॉयल्टी, ये एम्प्लॉय ऐसा जो समझेगा वही लॉयल्टी चेन पे काम करेगा। मेरी बात समझ आई? अब एक और चीज़, अब आपने एम्प्लॉय रख तो लिया, ठीक है, अब मैंने ये सारे, अगर आप देखो तो मैं आपको ये कहानियां सुना रहा हूँ बीच में से, रिक्रूटमेंट प्रोसेस से गुजर के आया हूँ, सिलेक्शन प्रोसेस से गुजर के आया हूँ, इसको मैं अभी डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा, बट मैं अभी आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ।
कि रिक्रूटमेंट प्रोसेस एक लेंथी प्रोसेस है, पूरा एक प्रोसेस है, स्क्रीनिंग का प्रोसेस है कि भाई कैसे स्क्रीन करना है, कैसे एक बीच में से हीरा ढूंढ के लाना है। सीवी तो 200 पड़ी है, उस 200 में से कौन से तीन चार हैं जो हमारे सूटेबल है हमारे लिए, उन तीन चार में से कौन सा एक ऐसा हीरा है जिसको ये जगह दे देनी चाहिए। फिर आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, उसकी क्वालिटी क्या है, उसकी एजुकेशन क्या है। यार मुझे एक सी एफ ओ चाहिए, क्या मैं बी कॉमर रखूंगा? डिपेंड करता है मेरी एजुकेशन, मेरी ऑर्गेनाइजेशन का वॉल्यूम क्या है, बट मेरी ऑर्गेनाइजेशन का वॉल्यूम लार्ज साइज है तो फिर मुझे C F O chartered accountant चाहिए, तो मैं कौन सी सीवी रिक्वायर करूंगा? चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की। भाई मुझे चार्टर्ड अकाउंटेंट चाहिए। फिर मेरे पास आ जाएंगी कोई दस पंद्रह, फिर उस दस पंद्रह में से मुझे एक, एक फिल्टर करना है, एक हीरा चुनना है उन सब में से बेस्ट। यही होता है ना पर्सपेक्टिव। तो ये सारा प्रोसेस है, सिलेक्शन, रिक्रूटमेंट, बात समझ आ रही है। फिर सिलेक्शन में जब आते हैं तो सिलेक्शन भी दो तरह की हो सकती है। ऑर्गेनाइजेशन में आज पाकिस्तान में दो तरह की सिलेक्शन, बल्कि पाकिस्तान क्या वर्ल्ड वाइड दो तरह की सिलेक्शन चलती है। नंबर वन, एक को बोलते हैं इंटरनल हायरिंग, इंटरनल सिलेक्शन, दूसरी एक्सटर्नल। एक वो है जिसे मैं जॉब दूंगा एडवर्टाइजमेंट में, मैं एडवर्टाइजमेंट डालूंगा, भाई फलां जॉब चाहिए, फलां मैनेजर अकाउंट्स चाहिए, सी एफ ओ चाहिए, ये एक्सटर्नल रिक्रूटमेंट है, मैं बाहर से जाके हायर करके ला रहा हूँ। एक इंटरनल भी हो सकती है कि मैं अपने ही लोगों को अपग्रेड करूं, कि आप मेरे पास मैनेजर थे, और ये ऐसी ऑर्गेनाइजेशन मैं कहता हूँ बहुत अच्छी होती हैं, क्योंकि इसका मतलब है अच्छी क्यों होती है मैं इन पर्सपेक्टिव बताता हूँ। वो अपने एम्प्लॉय को एसेट समझती हैं। जो ऑर्गेनाइजेशन अपने एम्प्लॉय को एसेट समझती है ना, वो एक खूबसूरत काम करती है, वो अपनी हायरार्की डैमेज नहीं करती। जैसा फॉर एग्जांपल मेरी टीम में दो हैं अकाउंट्स एग्जीक्यूटिव, ठीक है, मैं एग्जीक्यूटिव बोल देता हूँ, अकाउंट एग्जीक्यूटिव, इन दोनों के ऊपर हैं सपोज एक सुपरवाइजर, उस सुपरवाइजर के ऊपर है से असिस्टेंट मैनेजर, असिस्टेंट मैनेजर के ऊपर है से, अ, डिप्टी मैनेजर, और डिप्टी मैनेजर के ऊपर है से मैनेजर, और से यही हायरार्की है। सपोज मैंने अभी ये बनाई। अब अगर फॉर एग्जांपल मेरा मैनेजर चला जाता है किसी रीजंस की वजह से, सो अगर मैं टीम में बाहर से कोई बंदा पकड़ूंगा और इस टीम में ऐड कर दूंगा, ये लोग ऑटोमेटिकली सारे के सारे नीचे वाला स्टाफ जो है ये डिस्करेज हो जाएगा कि यार हमारा प्रमोशन का टाइम था, हमारा ऊपर जाने का टाइम था, ये ऊपर कौन आके बैठ गया। फिर हो सकता है इन सब की आपस में बॉन्डिंग बहुत स्ट्रांग हो, टीम वर्क, क्योंकि कई सालों से काम कर रहे हैं। आज तुम एक बाहर से एक्सटर्नल पर्सन ले आओगे, उसका एप्टीट्यूड ही डिफरेंट होगा तुम्हारे लोगों के साथ, वो ओन ही नहीं कर पाएगा, वो उनसे मिक्सिंग ही नहीं कर पाएगा। रेयर हो जाता है ना, चांसेस हो जाती हैं लेकिन रेयर हो जाता है, पॉसिबल नहीं हो पा रहा होता मिक्सिंग। बात समझ आ रही है? तो कल्चर डिफरेंसेस आ जाते हैं। सो इसीलिए एक अच्छी ऑर्गेनाइजेशन क्या कहती है, मैनेजर जाता है, वो इस ओएम को कहती है चल भाई मैनेजर बन जा, तू मैनेजर बन, इसको कहती तू ओ एम डी एम बन। बात समझ आ रही है? इसको कहेगी तू ए एम बन जा भाई। तुम सबकी आई देखो, एक बंदे के जाने से पूरी ऑर्गेनाइजेशन की प्रमोशन हो गई, सब हैप्पी कि यार हमें प्रमोशन मिली है। एक और मोटिवेशनल फैक्टर, एक और नॉन मॉनेटरी फैक्टर, मॉनेटरी तो अटैच होगा ही होगा इसके साथ, नॉन मॉनेटरी भी है। समटाइम्स इक्तदार चाहिए होता है पैसे के साथ साथ, पैसा इतना इंपॉर्टेंस नहीं रखता एक पॉइंट पे आके। सो, ये कुछ अच्छी ऑर्गेनाइजेशन जो अपने एम्प्लॉय को एसेट समझती हैं वो ऐसे करती हैं, वो हायरार्की में कभी ऊपर से बंदा नहीं लेके आती, हमेशा नीचे बॉटम लेवल पे अकाउंट एग्जीक्यूटिव नया रख लिया जाएगा। बात समझ आ रही है? सो इसका मतलब है अगर अब, अब यहाँ पे एक पॉइंट आता है मेरा कि तुम अगर इंटरनल, अब दो बातें समझ आ गई ना हायरिंग में, मैंने दो तरह की चीजें सिखाई सिलेक्शन में, इंटरनल और एक्सटर्नल। एक्सटर्नल में जो बाहर से बंदा आ जाएगा ना, मैं उस ऑर्गेनाइजेशन को बहुत कम अच्छा समझता हूँ। उसकी रीजन है कि उसमें मैं कहता हूँ हायर करो लेकिन निचले लेवल पे करो, ऊपरले लेवल पे नहीं। जिस तरह मैं एक, एक ग्रुप का नाम ले सकता हूँ, मुझे बड़ा अच्छा पता है उसका, फातिमा ग्रुप के नाम से एक बड़ा मशहूर ग्रुप है, एक बड़ा लार्ज साइज एंटिटी है। उस ग्रुप के अंदर आप वो क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट इन करते हैं, पता है किस लेवल पे? एग्जीक्यूटिव के लेवल पे, यहाँ पे रखते हैं क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट को। फिर वो अपनी जिंदगी में ग्रो करता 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 उसके जिंदगी के 30-35 साल गुजर जाते हैं, जब जाके वो एक्सपीरियंस्ड पर्सनालिटी होता है, उस ऑर्गेनाइजेशन की हर चीज जानता होता है, क्योंकि हर लेयर पे काम किया होता है, और आखिर में जाके वो आपका सीएफओ बन रहा होता है। अब जब वो सीएफओ की पोजीशन पे पहुंचता है ना 30 सालों बाद, तो उसे ऑर्गेनाइजेशन की हर चीज का पता होता है कि रूट लेवल पे क्या हो रहा है और ऊपर तक क्या हो रहा है। सो ये है ऑर्गेनाइज, कुछ ऑर्गेनाइजेशन की खूबसूरती जो लार्ज साइज एंटिटीज हैं। अच्छा, अब अगर इंटरनल हायरिंग करनी है तो बेटा मुझे एक बात बताओ, ये हमेशा ऑब्स्टेकल नहीं बनेगी कि क्या डीएम मैनेजर का काम संभाल लेगा, क्या एएम डीएम का काम संभाल लेगा डिप्टी मैनेजर का? अब ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। इसका मतलब अगर तुम अपने एम्प्लॉय को इतना बड़ा एसेट समझते हो फिर एम्प्लॉय के लिए कुछ करो ना, वरना तो ये सारे एक टाइम आएगा तुम्हें लगेगा मैनेजर कोई हैंडल कर ही नहीं सकता मैनेजर वाली पोजीशंस या मैनेजर वाली रिस्पॉन्सिबिलिटीज, तो उस सूरत में क्या करें? फिर आप कहते हो ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट की जरूरत है भाई, इसके बगैर काम नहीं चलेगा, ट्रेनिंग करनी पड़ेगी इनकी इंटरनल एम्प्लॉयज की, इनको, इनको ट्रेन करना पड़ेगा। कैसे ट्रेन करें? बड़ी आसान सी चीज़ है, एक बड़ा प्रैक्टिकल चीज़ बताता हूँ। बैंक्स के अंदर बड़ा कॉमन होता है ये कि मैंडेटरी लीव का कॉन्सेप्ट है। मैंडे-, जिनके, जिनके पेरेंट्स या कोई अपने फैमिली में बैंक में रहते हो तो उनको पता होगा मैंडेटरी लीव्स होती हैं 15 दिनों की, 20 दिनों की, कि भाई तू छुट्टी पे जाना ही जाना है 15 दिन के लिए और एक साथ जाना है, ऐसे नहीं एक एक करके लेनी, नहीं एक साथ 15 दिन के लिए गायब हो, क्योंकि तू ऑपरेशनल मैनेजर है, तू 15 दिन के लिए गायब होगा, तेरे नीचे वाला तेरी ड्यूटी संभालेगा 15 दिनों के लिए, सर खपाएगा चीजों में, तुझसे हेल्प लेगा फोन पे, बला बला बला। इससे दो फायदे होंगे। पहला, वो तेरी पोजीशन पे ट्रेन हो गया पंद्रह पंद्रह हर साल में 15 दिनों के लिए। अब 5 साल बाद जब मुझे मैनेजर रिप्लेस करना होगा या मैनेजर ने जाना होगा, रिटायर होना होगा, तो नीचे वाला तैयार बैठा है, पंद्रह पंद्रह दिन उसने कई दफा प्रैक्टिस कर ली है। Now he knows what to do as a manager, what would be my role as a manager. तो पहला फायदा तो ये होता है, एम्प्लॉय रोटेशन करते हैं हम ताकि जरा हमें हमारा बंदा ट्रेन हो जाए नीचे वाला, और इसी तरह फिर सारे कर रहे होते हैं। और दूसरा फायदा ये होता है, दूसरा कि आप उस बच्चे को ट्रेन कर लेते हो, ट्रेन हो गया पंद्रह दिन के लिए। अच्छा, एक तो ये फायदा हो गया। दूसरा फायदा ये होता है, सॉरी ये तो पहले ही था, दूसरा ये दूसरा रुख था। पहला दूसरा फायदा ये है कि एक एम्प्लॉय जब अपनी जगह छोड़ता है ना, तो आपको पता लगता है कि वो गलत हरकतें तो नहीं कर रहा, कोई ऐसी चीज जिसे वो सप्रेस करके बैठा हुआ है। जैसा फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर, बैंक के अंदर बड़ा रिस्क होता है कि यार कोई कोई फाइनेंशियल फ्रॉड तो नहीं कर रहा जो इसी को पता है और ये सारी चीजें संभाल लेता है क्योंकि ये मैनेजर है, छुपा के बैठा हुआ है कुछ। ये हिट हटे तो शायद नीचे वाला आए तो वो जो उसने प्रेशर सप्रेस किया हुआ है या जो वो फ्रॉड सप्रेस करके बैठा हुआ है वो ओपन हो जाए, रिवील हो जाए। तो एक तरीका ये, एक ये फायदा भी होता है। तो ऑर्गेनाइजेशन को ड्यूअल फायदे होते हैं। पहला, उनका नीचे वाला रिसोर्स ट्रेन हो रहा होता है। नंबर टू कि यार ये कोई फाइनेंशियल फ्रॉड तो नहीं कर रहा, इस नीयत के साथ छुट्टी दी जाती है कि तू अठारह दिन की, पंद्रह दिन की मैंडेटरी लीव पे जा, ताकि तेरी जगह कोई और काम करे, ताकि हमें पता लगे तू कोई फ्रॉड तो नहीं कर रहा। सो ये फाइनेंशियल सेक्टर में बहुत कॉमन है। अदर सेक्टर्स में ये मैंडेटरी लीव का कॉन्सेप्ट आपको कभी नहीं मिलेगा, बहुत रेयर है, बहुत रेयर है, लेकिन आपको फाइनेंशियल सेक्टर में मिलेगा। सो ये है ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। आपको ट्रेनिंग करनी पड़ेगी उसकी। इसमें से ट्रेनिंग का एलिमेंट है, डेवलपमेंट तो मैंने बताई नहीं। डेवलपमेंट ये है कि देखो मुझे नया स्किल सेट सिखाना है उसको, ये डेवलपमेंट है। देखो मेरा रिसोर्स काम कर रहे हैं, इससे पहले ईआरपी में काम ही नहीं किया, आज मैं ईआरपी इंस्टॉल करने जा रहा हूँ, मैं एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने जा रहा हूँ, जैसा एसएपी बहुत कॉमन है इस वक्त, इंडस्ट्रीज उसकी तरफ मूव कर रहे हैं, डायनामिक सॉफ्टवेयर है, बी वन जो भी उनके वेरिएंट्स हैं। सो, मैं उसकी तरफ से इतना कहता हूँ, एसएपी की हर एक को नो how नहीं है, हर एक के पास कंट्रोल नहीं है, एक्सेस नहीं है उसकी ना, तो हर एक का हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस नहीं है। अब टीम, मैंने एसएपी इंस्टॉल करना है, मुझे उस इंस्टॉल करोड़ डेढ़ करोड़ रुपए का इंस्टॉल करने का क्या फ़ायदा होगा जब चलाना ही नहीं आता किसी को। तो इसका मतलब मुझे अपने टीम को अब एक नई स्किल सिखानी पड़ेगी, मुझे उनको डेवलप करना पड़ेगा, डेवलपमेंट ट्रेनिंग्स मुझे उन्हें प्रोवाइड करनी पड़ेंगी, तभी उनके अंदर एक न्यू स्किल सेट डेवलप होगा। क्या मेरी बात समझ आ रही है? सो ये अब करते करते हम यहाँ तक आ गए। फिर पांचवा एलिमेंट है and that is employee retention. इसके ऊपर मैंने डिटेल बात कर ली, यहीं से तो मैंने अपनी आगाज़ किया था बात का कि रिटेंशन, रिटेन करके रखना है तो खाली मॉनेटरी नहीं, नॉन मॉनेटरी बेनिफिट उसको रिटेन करते हैं, दोनों ही मिलके करते हैं। समटाइम पैसा रोक के रखता है, समटाइम अदर देन पैसा रोक के रखता है, समटाइम्स आपका अच्छा एटीट्यूड उसे रोक के रखता है। मल्टीपल वेज हैं to employ retain an employee. मतलब मैं एक अच्छी एग्जांपल देता हूँ, मैं एक ऑर्गेनाइजेशन में काम करता था, उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर बड़ी खूबसूरत चीज़ थी कि उन्होंने क्या किया, उन्होंने देखा कि यार मेरे एम्प्लॉयज़ जो हैं ये तीन चार बड़े की रिसोर्स हैं, ये अगर छोड़ के गए तो बिजनेस में कम से कम दो तीन करोड़ रुपए के रेवेन्यू का फर्क पड़ेगा। उन्होंने क्या किया, उसने बुलाया एक एक करके, उन्होंने कहा तेरा ख्वाब क्या है? उसने कहा जी मेरा दिल करता है मैं डेनिम की फैक्ट्री लगा। उन्होंने कहा लगाना फिर। उन्होंने कहा पैसे नहीं। उन्होंने कहा कोई बात नहीं, पैसे मैं लगाता हूँ, सेवेंटी परसेंट मेरा, थर्टी परसेंट तेरा।
अब वो एम्प्लॉई है, उसके साथ एक नई कंपनी खुल रही है ताकि वो क्या करे, रिटर्न। अब वो फंस गया क्योंकि अब इस डायरेक्टर के साथ यहाँ पे वो एम्प्लॉई है और वहां पे वो डायरेक्टर है। अब वो कंपनी का मालिक है, थर्टी परसेंट की ऑनरशिप है। अब वो दो कंपनियां संभाल रहा है उसी सैलरी में, उधर से वो सैलरी लेगा नहीं, इधर से वो सैलरी मांगेगा नहीं ज्यादा, छोड़ के वो जाएगा नहीं। क्यों? क्योंकि उसको पर्सनल इंटरेस्ट नजर आ रहा है। एक एक करके उसने सबके साथ डिफरेंट बिजनेसेस ओपन किए हैं इसी रेशो पे, सेवेंटी थर्टी। सेवेंटी से कंट्रोल भी आ गया और थर्टी से उसको भी पता लग गया कि मेरा ऑनरशिप है,
और रेवेन्यू भी उधर से भी आएगा।
उधर से भी आएगा इधर से भी, इधर से रेव-, और तुम मुझसे सैलरी ज्यादा मांगोगे नहीं अब, और ना छोड़ के जाओगे। क्यों? क्योंकि तुम्हें पता है तुम मेरे पार्टनर भी हो अब। सो कितनी खूबसूरत मैनेजमेंट स्किल है ये, लीडरशिप स्किल है। ये मैंने एक दफ़ा बड़ी क्लोजली ऑब्जर्व की तो मुझे लगा यार ये कितना अच्छा लीडर है, इसको ये पता है इसके एम्प्लॉय कितने की, की, की रिसोर्स हैं और इनसे किस तरह इनको रिटेन कर। ये लॉयल्टी चेन है, ये पाँव में जंजीर डल गई, अब वो सारी जिंदगी वहां से नहीं जाएगा, चाह के भी नहीं जाना जाएगा। बात समझ आ रही है? सो ये होती है खूबसूरत लॉयल्टी चेन्स, ये होती है एम्प्लॉय रिटेंशन पॉलिसीज। अब इसमें ना दोनों तरह के इंपैक्ट आ जाते हैं। बुक में शायद इतने नहीं लिखे हों, इसमें तो सिर्फ लिखा होगा कि एम्प्लॉय को रिटेन करना हो तो क्या करेंगे और एम्प्लॉय के रिटेंशन के फायदे क्या होंगे, जबकि रियलिटी में एम्प्लॉय रिटेंशन के साथ लीडरशिप स्किल भी जुड़ी हुई है। भाई आपका लीडर कैसा है? देखो दो तरह का वर्ड हम अक्सर ये मीम्स भी देखते हैं और अक्सर ये फेसबुक के ऊपर कुछ स्कॉलर बैठे बता रहे होते हैं what is meant by boss और what is meant by leader. तो वो रियलिटी है। लीडर आपको पाकिस्तान की मार्केट में बहुत कम मिलते हैं, ज़्यादा बॉस ही मिलते हैं कि भाई हमने कह दिया तो कह दिया। लीडर ऐसे नहीं कहता कि कह दिया तो कह दिया, वो करके दिखाता है कि ये मैं कर रहा हूं, आजा मुझे फॉलो कर ले। बात समझ आ रही है? वो नई स्किल्स बनाता है, एम्प्लॉय को अपना एसेट समझता है। आप नहीं समझोगे तो वो बॉस है, फिर एम्प्लॉय नहीं है। फिर पार्टिसिपेटिव डिसीजन मेकिंग उसका एक बड़ा की रोल होता है, वो लोगों को इन्वॉल्व करता है डिसीजन में। क्या हो मेरे साथ बैठो, मेरे साथ बात करो, बताओ तुम्हारे ज़हन में क्या चल रहा है। बात समझ आ रही है? <clears throat> सो चलते हैं अब, अब रीडिंग करते हैं जी। मैंने काफ़ी इस चैप्टर के ऊपर एक डिस्कशन कर ली, तो ये है ओवरव्यू इस चैप्टर का, ठीक है, कि इस चैप्टर में हम पढ़ने क्या जा रहे हैं। लो जी, सबसे पहले आते हैं ह्यूमन रिसोर्स। मैं डायरेक्टली उन पे आता हूँ, उन एरियाज पे जो हम पढ़ेंगे। <clears throat> ह्यूमन रिसोर्स <clears throat> कहते हैं success of the business entity depends on the skills and experience of its human resource. <clears throat> कहते हैं द कंपनीज दैट सक्सीड, अच्छा बाकी आप पढ़ रहे होंगे, ठीक है, मैं सिर्फ उसमें से मोटी-मोटी बातें आपसे शेयर करूंगा। The companies that succeed will be those that learn fast, use knowledge efficiently and develop new insights.
Accordingly the role of human resource have evolved over the year. Human resource are mainly employees हैं जिनको आप, अच्छा, ह्यूमन रिसोर्स दो तरह का यहाँ पे उसने बताया, एक तो वो हैं जो फुल टाइम एम्प्लॉय हैं, <clears throat> एक होता है जिन्हें हमने अपने फंक्शन आउटसोर्स कर दिए होते हैं। मतलब जैसे अक्सर आप देखते हो यहाँ पे फ्रीलांसिंग को बहुत बूम मिला पाकिस्तान में, वो रीजन क्या थी कि गोरों ने अपने अकाउंटिंग फंक्शन क्या किए, आउटसोर्स कर दिए। उन्होंने कहा मैंने ये काम करना है, तुम कर दो हमारी बुक कीपिंग, यही हुआ ना। और फिर पाकिस्तान में बिजनेस आना शुरू हुआ बुक कीपिंग का, बाकी चीज़ों का। सो इनफैक्ट आउटसोर्स एम्प्लॉय भी होते हैं आपके समटाइम्स, ठीक है। सो दोनों तरह के एम्प्लॉयज हो सकते हैं, ऑन सैलरी भी और आपके आउटसोर्स एम्प्लॉय भी। ऑब्जेक्टिव क्या है जी ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का, एचआरएम का काम क्या है इस डिपार्टमेंट का? आप अक्सर ऑर्गेनाइजेशन में जाते हो, वहाँ पे एचआर का डिपार्टमेंट मिलता है, उसका काम क्या है? उसका काम ये है, ये तीन खूबसूरत काम लिखे हुए हैं। नंबर वन, डिटर्मिन करे उसे कितने रिसोर्स कब चाहिए और कित-, किस टाइम पे चाहिए। Assess the quantity and quality, और क्वालिटी क्या होनी चाहिए उसकी, of the human resource currently available, इस वक्त कितने हैं, इंक्लूडिंग स्ट्रेंथ एंड स्किल, इस वक्त कितने अवेलेबल हैं। Estimate the quantity and quality that will be needed, चाहिए कितने होंगे अगले दो महीनों में, तीन महीनों में, पांच महीनों में। और consider the ways of filling the gap, और अब ये जो डिफरेंस है ये पूरा कैसे करना है। क्या बात समझ आई? तो तीन काम है उसके, एग्जिस्टिंग कितने हैं, चाहिए कितने होंगे और इस गैप को कैसे पूरा करना है। अच्छा जी, <clears throat> फिर आगे कहता है the key objective of human, और इसके लिए फिर वो स्ट्रेटजीज बनाएगा। ह्यूमन रिसोर्स का डिपार्टमेंट इसके लिए फिर स्ट्रेटजीज बनाएगा, और स्ट्रेटजीज में कहता है is to ensure that the human resource are available as required, उतने होने चाहिए जितने जरूरत हो उस टाइम पे। आज मुझे अगर दस रिसोर्स चाहिए फैक्ट्री में तो दस होने चाहिए, ये एचआर का काम है। और इसके लिए जो वो जो भी स्ट्रेटजी बनाएगा <clears throat> वो इंटरनल सिलेक्शन करेगा, एक्सटर्नल सिलेक्शन, वो उसका मैटर है, वो उसकी स्ट्रेटजी होगी। जी आपका क्वेश्चन।
मैं ये कह रहा था, ये जो एम्प्लॉय रिटेंशन करते हैं, पिछले दिनों ये क्रिकेट मैचेस हुए थे ये फर्म्स के दरमियान, इस, ये इसके अंदर ही आते हैं।
हम्म, हाँ, हाँ। डिपेंड करता है, हाँ, ये जो एक्टिविटीज इन्वॉल्व होती हैं जिसमें ऑर्गेनाइजेशन के पैसे लग रहे होते हैं और फायदा ऐसा कुछ नहीं होता, वो नॉन मॉनेटरी बेनिफिट्स होते हैं टू द एम्प्लॉय। जैसे हम अक्सर देखते हैं एनुअल डिनर्स कंपनी के, ठीक है, सेल्स डिनर कंपनी के, वो क्या है, या टूर करा दिया कहीं का, एनुअल ट्रिप करा दिया कंपनी, आप देखते हो ना अक्सर एनुअल ट्रिप, तो वो क्या है, वो यही चीज़ है, वो सारे नॉन मॉनेटरी बेनिफिट्स हैं।
यस।
ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग, इसके लिए फिर वो क्या करेगा, ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट प्लानिंग करेगा। अच्छा ये देखो यहाँ पे कुछ चीजें लिखी हुई हैं, यहाँ पे ये वाली कि it might be necessary to consider reducing the number of employee whose skills are declining in importance, मतलब कुछ ऐसे लोग जिनकी अब जरूरत नहीं है तो रिडंडेंट हो गए हैं ना, अब उस तरह की जरूरत ही नहीं, उस तरह का काम आता ही नहीं है। जैसा फॉर एग्जांपल मैं कहूँ मैंने वेबसाइट डिजाइनर रखा हुआ था, अब वो डिजाइनर का काम आ ही नहीं रहा मेरे पास, तो मुझे अल्टीमेटली डिजाइनर को गुड बाय बोलना पड़ेगा, या फिर उसे कहना पड़ेगा यार कोई नई स्किल सीख, मैं तुझे कहीं और, अगर तो मैं उसको एसेट समझता हूँ ना कि यार ये बच्चा अच्छा है, उसकी स्किल मार्केट में डिमांड खत्म हो गई है, कोई बात नहीं, उसे कहूँगा नई स्किल सीख, मैं तुझे दूसरे डिपार्टमेंट में शिफ्ट कर लेता हूँ, सिंपल, ठीक है। मैंने बहुत से ऐसे लोग ऑर्गेनाइजेशंस में देखे जो एज अ राइडर आए, बिलीव मी, मैंने ऐसा बंदा देखा जो एज अ किचन में आया, किचन का काम करता था, उसने मैट्रिक किया, आईकॉम किया, बीकॉम किया, बीकॉम नहीं सॉरी आईकॉम किया, ऑर्गेनाइजेशन उसे उठाकर पिक करके एचआर के डिपार्टमेंट में ले आई, किचन से उठाकर। मतलब वही बंदा पहले सारी उसी ऑर्गेनाइजेशन में सर्व करता था, फिर उसी ऑर्गेनाइजेशन के एचआर रूम में बैठना शुरू हो गया एज अ जूनियर एग्जीक्यूटिव। फिर उस लड़के ने हिम्मत करके पिफा किया, पिफा के कुछ लेवल्स पास किए, दो लेवल्स पास किए, उसी बच्चे को वहाँ से पिक किया ऑर्गेनाइजेशन ने और अकाउंट्स डिपार्टमेंट में लाके बैठा दिया।
कितना क्या होता
क्वालिफिकेशन है, एक सर्टिफिकेशन है, सो अकाउंटेंसी की सर्टिफिकेशन है। <clears throat> सो मैं समझाना क्या चाह रहा हूँ, आप जरा चेक करो, किचन का लड़का जो शुरू में राइडर आया, फिर किचन में आ गया, सर्व करता था लंच डिनर्स ये वो, और उसके बाद वहाँ से वो लड़का पिक होके एचआर में आया, एचआर से उन्होंने देखा ये तो अकाउंट्स में जा रहा है, तो अकाउंट्स में बैठा दिया जाए, प्रमोट होता रहा, सैलरी बढ़ती रही ऑब्वियसली। आज उसके जो जूनियर जो उसके साथ किचन में थे आज उसको सर्व करते हैं। सो समझ आ रही है? तो ऑर्गेनाइज इसे बोलते हैं आप रिडंडेंट हो गए ना वो उसकी उसकी स्किल। अगर फॉर एग्जांपल उसकी स्किल रिडंडेंट हो जाती है, तो मैंने वो तरीका बताया जिसमें मैंने वहाँ से कहा लीडरशिप स्किल इसके साथ साथ कहीं ना कहीं इन्वॉल्व है। अगर लीडर उसे ना संभालता तो वो कहीं और चला जाता छोड़ के, लेकिन आज उसी रिसोर्स को आप अकाउंट्स डिपार्टमेंट में एज अ सीनियर एग्जीक्यूटिव इस्तेमाल कर रहे हो, अच्छा काम भी कर रहा है because he is happy, he is feeling के वो प्राउड है कि यार मुझे, मैं एक अच्छा अचीवमेंट किया दुनिया में, ठीक है, अपनी ज़िंदगी में, सॉरी दुनिया में कह रहा हूँ, ज़िंदगी में एक अचीवमेंट है उसकी।
और वो अच्छे तरीके से काम भी कर
So through programs of redundancy या रीट्रेनिंग कर देंगे उसको, उसको ट्रेन किया गया फिर डिपार्टमेंट में, एंड रीलोकेशन, और उसको रीलोकेट कर दें। ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग क्या है जी? ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग के अंदर वो कहता है business enterprise would cover the following area. ये प्लानिंग में उसके ह्यूमन रिसोर्स के एचआरपी में शामिल है जॉब को एनालाइज करना कि किस किस्म की जॉब की ज़रूरत है, <clears throat> जॉब का रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होंगी, फिर जॉब को डिज़ाइन करना कि यार अच्छा ये होंगी वो जो चीज़ें जो हमें चाहिए, ये हमने जो परफॉर्मेंस कर, मैं देखो ना दो तरह की चीज़ें जॉब, ये मैंने दोनों बातें पढ़ानी है आगे चल के। जॉब एनालाइज है कि यार मैं देखूँ मुझे चाहिए क्या है, क्या सर्विसेज रिक्वायर्ड है, रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होंगी जो इस पोजीशन पे आगे बैठेगा, और फिर उसके मुताबिक मैं एक जॉब डिजाइन करूँगा कि मुझे भाई ये चाहिए और ये क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, ये एक्सपीरियंस होना। हम देखते हैं ना अक्सर एक जॉब आती है वो कहते हैं जी fifteen year of experience, ten years of, reason क्या है? तो वो ये रीजन यही है। दूसरी चीज human resource requirement, skills and strength, और रिक्रूटमेंट ऑफ न्यू स्टाफ, ठीक हो गया, training and development to improve skills, program performance appraisal to monitor and control the development of skills, promotion and rewards, motivation strategy, redundancies where some employee will be surplus to the requirement and retraining. ये सारी बातें मैंने एक एक करके ऑलरेडी बड़े डिटेल में एक्सप्लेन की हैं।
अप्रेजल्स क्या?
अप्रेजल, परफॉर्मेंस अप्रेजल, आप अप्रिशिएट करें। अब इन टर्म्स ऑफ अगर आप जॉब के बारे से बात करो तो इन मॉनेटरी टर्म्स है, आप अप्रिशिएट करोगे उसको, बात सर, हाँ, बोनस इंक्रीमेंट, आपकी सैलरी में जो इंक्रीज आता है कि जी हाँ आपने एक आपने एक माइलस्टोन अचीव कर लिया, अब आपकी सैलरी बढ़ेगी।
बोनस बोनस
फिर वो कहते हैं जी the plan should be realistic होना चाहिए, जो भी प्लान बनाए human resource department, and therefore take into consideration environmental factor भी टेक इन इन करो ना। देखो भाई हर चीज आप अगर वो कहते हैं ना विन विन सिचुएशन में कंसिडर कर लोगे तो कल को एक फैक्टर हिला तो कल को क्या करोगे, बात समझ जिस तरह अगर मैं कहूँ एक बात समझाता हूँ, आज के ऑर्गेनाइजेशन को सबसे मुश्किल काम जो आईटी डिपार्टमेंट को आईटी सेक्टर को फेस करना पड़ा है वो एम्प्लॉय टर्नओवर है। एम्प्लॉय छोड़ छोड़ के जा ही जा रहा है, रोकें कैसे उसको, पैसे फेंक रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। इस वक्त आईटी का वेब डेवलपर इतने पैसे चार्ज कर रहा है, एक अच्छा डेवलपर जो कि शायद मैं कहूँ कि एक चार्टर अकाउंटेंट के बराबर कहीं सैलरी ले रहा हो या उससे भी कहीं ज़्यादा चला जाता हो। रीज़न क्या है, वो स्किल बड़ी डिमांडिंग हो गई है इस वक्त। और दूसरा एम्प्लॉय आपके पास, एम्प्लॉयर आपको होल्ड नहीं कर पा रहा, वो कह रहा है मुझसे इतने पैसे ले लो, वो कहता रुकना ही नहीं है, कहीं और जा रहा हूँ या अपना सॉफ्टवेयर हाउस बनाऊंगा। रीजन दोनों चीजें चल रही हैं। सो मार्केट फैक्टर्स भी, एनवायरनमेंट आपको देखना पड़ेगा। जिस तरह इस वक्त पिछले एक साल में 2023 का मैं एक फैक्ट देख रहा था स्टैटिस्टिक्स कि आठ लाख साठ हजार लोग आपको छोड़ के चले गए हैं। इसमें बहुत से स्किलफुल भी होंगे, हाफ ऑफ देम अगर वो स्किलफुल हों तो आपके पास तो मुल्क में स्किलफुल कम हो गए ना। अब डिमांड बढ़ गई, अब आपको लोग नहीं मिलेंगे अच्छे, जो अच्छे थे वो निकल गए, जिनको स्किलफुल थे वो निकल गए, अब आपको पीछे क्या मिलेगा, वो लोग जो कम एफिशिएंसी वाले पे काम कर रहे होंगे, ठीक है। सो ये फैक्टर्स आपको देखने होंगे जब आप ह्यूमन रिसोर्स का प्लान बिल्टअप करोगे। तो इसलिए उसने लिखा पॉपुलेशन ट्रेंड देखो, total size of workforce in each country where the entity has its operation, कि वहां पे लोग हैं काम करने के लिए जहां पे आप अपने ऑपरेशन चला रहे हो। फिर government policy such as changes in retirement age of worker, कि भाई एज, मतलब देखो मैं कभी भी ए, मेरी अगर मैंने कंपनी के अंदर रिटायरमेंट एज रखी हुई है 55 ईयर या 60 ईयर्स, तो मैं 40 ईयर्स वाले पर्सन को कभी हायर नहीं करूंगा। क्यों करूं भाई हायर, 10 साल बाद उसने छोड़ के चला जाना है, या प-, 50 साल वाले को क्यों हायर करूं, अनलेस कि मैं उसे टॉप पोजीशन बोर्ड में रखना चाहूं तो मैं हायर करूंगा, जिसकी जरूरत ही मुझे 2-3 सालों के लिए, जिसके दिमाग की जरूरत हो, हाथ की जरूरत ना हो। मेरी बात समझ आ रही है? देन गवर्नमेंट पॉलिसीज वगैरह देख लो। अच्छा, education system as the number of student going from elementary school to college, भाई आपके पास क्या स्किलफुल एजुकेटेड लोग हैं, लिटरेट लोग हैं कि नहीं, या सारे सारे इलिटरेट भर्ती किए हुए हैं। द अवेलेबल, आपके मुल्क में, मुल्क में कह रहा हूँ, the availability of individual who are trained in a particular skill और वोकेशन, ऐसे लोग मौजूद हैं जो स्किलफुल लोग कहते हैं। जिस तरह अक्सर मैं कहता हूँ <clears throat> कि फैक्ट्री के अंदर बहुत सी ऐसी पोजीशंस होती हैं जिन पे एजुकेशन नहीं करती काम, जिस पे एक्सपीरियंस काम करता है। जिस तरह अक्सर आप देखते हो बॉयलर रिक्वायर्ड है, फलां रिक्वायर्ड है इंजन के लिए, तो वो, वो लोग होते हैं जिन्होंने एक्सपीरियंस के साथ काम सीख लिया होता है। उनके लिए शायद इतनी मैं कहूँ हाई फाई डिग्री की रिक्वायरमेंट नहीं होती उनकी। तो ऐसे स्किलफुल लोग क्या आपके पास मौजूद है जिस तरह की इंडस्ट्री आपने मुल्क में लगा रखी है, ठीक है। फिर इसी तरह जी जी
सर जब जो सी एस वगैरह रिक्रूट होते हैं तो उस वक्त वो दूसरी स्किल्स भी देखते हैं क्या?
हम्म कि किस किस्म की
जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट या दूसरी डाटा एनालिटिक्स।
देखो, if you are a qualified one, even if you are not qualified, आप ca फाइनलिस्ट हो, नहीं क्वालिफाइड हो, वो आपकी टेक्निकल नॉलेज के ऊपर कभी कोई क्वेश्चन मार्क क्रिएट नहीं करते। मतलब तुम्हें कभी जिंदगी में ये नहीं पूछा जाएगा तुम्हें एक्सेल आता कि नहीं आता, बिकॉज ही नोज दैट कि साढ़े तीन साल मार खा के आया, इसको हर चीज़ आती है। वो इवन के आपसे हमें कहा जाता है ना हमारा टेक्निकल नॉलेज क्या है, या तो कंपनी लॉ पे ग्रिप, कॉर्पोरेट लॉ पे, या फिर आपके टैक्स पे, यही दो चीज़ें हैं। तीसरा आपकी I F R S, reporting standard, ये तीन दो चीज़ें हैं, अकाउंट्स हैं, लॉज, यूं कह लो आसान लफ्जों में। वो आपसे ये भी टेस्ट नहीं करते कि मैं यही टेस्ट कर लूँ, क्या कुछ ऑर्गेनाइजेशन होती हैं वो ये भी टेस्ट नहीं करती, वो सिर्फ एक चीज़ ज़रूर क-, बहुत केयरफुली देख रहे होते हैं। वैसे बहुत जिस तरह इस वक्त अगर आप यहाँ बैठ के इंटरनेशनल इंटरव्यूज दोगे और फर्म के इंटरव्यू दोगे तो वो तो आपसे कहेंगे भाई आपको आई एफ आर एस आता है, और आपसे सवाल भी पूछेंगे आई एफ आर एस के, ताकि उन्हें पता लगे कि क्या आप अपडेटेड हो कि नहीं, ठीक है। वो इसलिए देखते हैं, अदरवाइज उन्हें इस बात पे कभी डाउट नहीं होता कि इस बंदे के पास नॉलेज नहीं है। वो सिर्फ ये चेक करते हैं क्या नॉलेज अपडेटेड है कि नहीं है। और सेकेंडली पूछने का अंदाज ये होता है, और दूसरा सेकेंडली वो आपकी सॉफ्ट स्किल ज़रूर देखते हैं कि how easily you can communicate with someone, क्या कर सकते हो, is it possible for you और नॉट। बात समझ आ रही है? तो ये वो चीज़ें हैं कुछ जो वो कंसिडर कर रहे होते हैं। सो, पाकिस्तान के अंदर सिर्फ वो सॉफ्ट स्किल देख रहे हैं मोस्टली, I F आर एस वगैरह पे कोई बात नहीं करते, क्योंकि सामने वाला जो इंटरव्यू पैनल है उसमें एक आधा चार्टर्ड अकाउंटेंट होता है और वो भी सिर्फ एक आधा सवाल करके ठंडा होकर बैठ जाता है, उससे अलावा उसे कुछ नहीं पूछना होता, ठीक है। और वो भी कोई रनिंग टॉपिक, करंट टॉपिक पूछ लेता है जो कि आपको ऑलरेडी पता होता है। तो इस तरह की चीज़ें होती हैं। So changing pattern of employment, ठीक है, possibility with increasing number of part time worker और होम वर्कर, तो ये पढ़ लीजिए एक दफ़ा प्लीज़, ये चार पॉइंट्स पढ़ें।
सर हमारे जो फ्रीलांसर्स होते हैं, अगर मैं एक आईटी कंपनी चला रहा हूँ और मेरे पास एक भी बंदा नहीं है, मैं सारे फ्री, मेरे पास प्रोजेक्ट आते हैं, मैं फ्रीलांसर्स हायर करता हूँ, तो वो फ्रीलांसर्स मैं रिटेंशन रखूंगा या नहीं?
हम्म, हम्म। रिटेंशन नहीं होती, वो सब कॉन्ट्रैक्टर होते हैं। आपको एक दफ़ा काम करेंगे, अगली बार उनके पास उनको अच्छे पैसे ना दो, वो काम नहीं करेंगे। सिंपल। तुम अच्छे पैसे दे रहे हो, उसने कर लिया, मजबूरी में कर लिया, अगली बार नहीं करेगा। सब कॉन्ट्रैक्टर आप, आपके लिए बाउंड नहीं है ना, वो आपका एम्प्लॉई है, वो आउटसोर्स फंक्शन है ना, आउटसोर्स है। उसे आप अच्छे पैसे दोगे वो कर देगा, नहीं दोगे नहीं करेगा, सीधी सी बात है। सो वो एम्प्लॉई नहीं होता आपका, इन रियल वर्ड्स एम्प्लॉई नहीं होता वो आपका, सब कॉन्ट्रैक्टर होता है। आपने एक काम मिला आ गया, आपने किसी और को करा लिया किसी से, उसको पैसे देके, तो वो यही होता है कि जो आजकल फ्रीलांसर्स कर रहे हैं मोस्टली एजेंसी बना के कॉन्ट्रैक्ट पकड़ते हैं, अपने पैसे रखते हैं, आगे काम करा लेते हैं, एम्प्लॉयमेंट में नहीं जाते और उनको लगता है इससे अच्छा बिजनेस कोई नहीं है। हालांकि ये बिजनेस ही मॉडल ही फजूल है कि कल को तुम्हारा सब कॉन्ट्रैक्टर जाएगा, तुम भी गए, अगली बार वो क्वालिटी ऑफ सर्विस तुम्हें मिलेगी ही नहीं। लेकिन वो इस बात की परवाह नहीं करते ना कि क्वालिटी ऑफ सर्विस देनी होती है, ये प्रॉब्लम है। चलें लेकिन जी आगे चलूँ जॉब एनालिसिस पे। अब जॉब एनालिसिस क्या है, मैंने बोला था <clears throat> कि मैंने एक जॉब डिस्क्रिप्शन बनानी है कि मुझे चाहिए क्या है, कि मुझे पता चले जॉब में करना क्या है। तो वो कहता है job analysis involve the observation and study of pertinent information about a job. Job के बारे में खास इंफॉर्मेशन कि किस किस्म का टास्क है दैट कंप्राइजिंग इट, कौन सा नॉलेज चाहिए, क्या स्किल चाहिए एम्प्लॉय की, क्या एबिलिटी होनी चाहिए उसके पास, किस एनवायरनमेंट में उसने काम करना है। बात समझ आ रही है? Manager use the information obtained through job analysis to develop job description and job specification. <coughs> Job description बनाने के लिए वो ये जॉब एनालाइज करता। मेरी बात समझ आई? अब जॉब डिस्क्रिप्शन कैसे हो सकती है? उसके साथ लिखी होती है कि भाई रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या होंगी उस बंदे की जो हमारे पास आएगा नौकरी के लिए। बात समझ आई? अक्सर लिखा होता है ना what we what would be the roles and responsibilities, तो पूरा पेज होता है उसके साथ, वो यही है। जॉब एनालाइज की जाती है कि भाई लिखना क्या है उस एडवर्टाइजमेंट के अंदर, उस जॉब डिस्क्राइब कैसे करनी है। बात समझ
सर अगर हमने लिखा कुछ और है और हमने रिटेन कर कर उसको कोई और काम दे दिया तो इसकी होती है?
है गलत है, ये है गलत। वैसे आप ऐसा करते नहीं हो, ऑर्गेनाइजेशन ऐसा नहीं करती, कोई भी नहीं करती। हाँ, बहुत छोटी ऑर्गेनाइजेशन में चले जाओ तो वो हरफन मौला चल रहा होता है, जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स वाला साहब होता है कि सब कुछ कराया जा रहा होता है उससे। अदरवाइज बड़ी ऑर्गेनाइजेशन ऐसा नहीं करती।
वैसे लॉ के अंदर है इसका?
नहीं, कुछ भी नहीं है, क्यों नहीं है? वो आपसे आठ घंटे के खरीदे हैं ना उसने आपसे, तो वो आठ घंटे में जो मर्जी कराए। हाँ, डिसग्रेस ना करे पोजीशन को, डिसग्रेस ना करे। डिसग्रेस के अलावा जैसे मैं कहूँ मैं अकाउंट्स में काम कर रहा हूँ, मुझे क्या बजट भी बनाओ, हाँ मेरी मजबूरी है बनाना पड़ेगा, लेकिन मुझे क्या नहीं नहीं जाओ चाय भी बना के लाओ, तो ये गलत है। डिसग्रेस ना करे जॉब पोजीशन को, अदरवाइज ओके है, कोई इशू नहीं है। आप करते हो ऐसे काम, आपकी डाइवर्सिफिकेशन होती है वर्कलोड के अंदर, चेंज होते रहते हैं वक्त के साथ साथ। आपको आ जाता है अच्छा अब आप बजट ना बनाओ, अब आप ये काम करो, आप वेरिएंस एनालिसिस कर लो, आप ये काम कर लो, आप फाइनेंशियल्स बनाना शुरू कर दो, आप ऑडिटर संभाल लो, तो रोल्स चेंज होते रहते हैं। जो वो अच्छी बात होती है, जॉब रोटेशन अच्छी बात होती है, अभी मैं समझाऊंगा वो भी। Purpose of a job analysis is to produce a detailed specification of the job, job description, and produce a specification of the qualities needed from the individual who will do the job. वही बात है ना, एनालाइज करके क्या करना है कि भाई जॉब डिस्क्रिप्शन लिखनी है और दूसरी बात कि किस किस्म का पर्सन रिक्वायर्ड है जो ये परफॉर्म करेगा। फिर जॉब डिस्क्रिप्शन क्या है, इसे हम जेडी भी बोलते हैं आम हुर्फ़ आम में ना, और प्रोफेशनल जो मार्केट में वो इसे जेडी बोलते हैं। जेडी क्या है? लिस्ट ऑफ ड्यूटीज जो वो बंदा परफॉर्म करेगा। तो मैं ये पूरा छोड़ के बस यहां पे आके ये पढ़ रहा हूं। Is a formal description of a job, its purpose, scope and the formal duties and responsibilities of the job holder, कि जॉब होल्डर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या होंगी। क्या ये बात समझ आ गई?
यस।
और जॉब स्पेसिफिकेशन क्या होती है? उसने कहा जॉब डिस्क्रिप्शन तो यह है कि इस जगह पे इस बंदा सलमान अगर मैनेजर के तौर पे इस ऑर्गेनाइजेशन में आता है तो करेगा क्या, बट अब हम जिस बंदे को सलमान को रख रहे हैं इसकी क्वालिटीज क्या हैं, इसकी क्वालिफिकेशंस क्या हैं, ये है job specification. So a job specification describe the qualification and skills necessary for a specific job. अब इस ड्यूटी को, इस मैनेजर को ये जो रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज हमने लिखी हैं कि ये क्या-क्या करेगा, ये करने के लिए इसकी क्या-क्या स्किल्स या क्वालिटीज रिक्वायर्ड होंगी, एजुकेशन क्या चाहिए होगी। जैसे मैं अगर कहूँ कि आसान लफ्जों में कि ये मैनेजर अकाउंट्स है, तो सपोज इसकी ड्यूटी है कि इसने अकाउंट्स बनाने हैं, इसने ऑडिट कराना है, ठीक है, से इसने बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट्स बनानी है। ये हो गई जॉब ड्यूटीज, जिसे हमने क्या बोला, जॉब डिस्क्रिप्शन, ठीक है, जेडी। समझ आई बात की? अब इस जेडी को परफॉर्म करने के लिए हम कहते हैं भाई क्वालिफिकेशन क्या रिक्वायर्ड होगी, हम कहते हैं जी ca हो विद फाइव इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस हो, मुझे ये रिसोर्स चाहिए। मुझे जो ये मैंने डिटरमिन किया ना कि किस किस्म की क्वालिटीज चाहिए उस बंदे के लिए जो ये जॉब ड्यूटी परफॉर्म करे, इसे आप जॉब स्पेसिफिकेशन बोल रहे हो, ठीक है। सो इस क्वालिफिकेशन को इनफैक्ट आप क्या बोल रहे हो, जॉब स्पेसिफिकेशन। क्या बात समझ आई? सो ये कॉन्सेप्ट है। तो job specification describe the qualification and skill necessary for a specific job in terms of education. Some job require a college degree, experience, personal characteristics, ठीक है, जिस तरह job and frequently request outgoing hardworking person and physical characteristics वगैरह। तो ये सारी चीजें फिर उसके अंदर आ जाती हैं।
एक बंदा है जिसने आप उसकी पिछले असाइनमेंट मतलब कि यूनिलीवर के साथ है, वो अब रूडोल्फ के अंदर चला गया, अब इंटरव्यू दिया है, अब जो इंटरव्यूअर है वो अब वो यूनिलीवर से पूछ रहा है, तो यूनिलीवर बताएगा उसके बारे में?
हम्म, हम्म। इसे बोलते हैं रेफरेंस चेक, बैकग्राउंड चेक, दो लफ्ज बोले जाते हैं, लेकिन इसका जिक्र हमने आगे करना है। बैकग्राउंड चेक क्या होता है? अच्छी ऑर्गेनाइजेशन आज के ज़माने में एक दफ़ा आपके बैकग्राउंड को चेक करती हैं। आप उन्हें कहते हो मैं फलां फलां जगह काम करके आया हूँ, वो चेक मारते हैं, वो उसके एचआर को कॉल करते हैं, और एचआर जो उधर का आपका एग्जिस्टिंग एचआर होता है वो लाजमी कॉर्पोरेट करता है, कभी नहीं ऐसा करता है, क्योंकि वो भी जानता है कि कल को मैंने भी किसी से पूछना है। बात समझ आई? तो अगर आपको कॉल आए पीछे से ऑर्गेनाइजेशन से, तो वो, अ, क्या नाम है, अगर वो फॉर एग्जांपल पीछे कॉल करें तो एचआर आपका कंफर्म करता है उसको, प्रॉब्लम नहीं होती उसके अंदर, ठीक है। अच्छा जी, both J job description and job specification are used to develop recruiting material such as newspaper, trade publication and online advertisement. आसान सी लफ्ज, ये आप इसीलिए बना रहे हो कि कल को आपने इसे क्या करना है, एडवर्टाइज करना है, न्यूज़पेपर में देना है कि जनाब ये वाली जॉब चाहिए, ये वाला मैनेजर चाहिए और ये क्वालिफिकेशन होनी चाहिए।
क्या बात समझ आ गई? तो यही बात है उसने यहाँ पे लिखी। अब, अब हमारा अगला प्रोसेस जो है वो रिक्रूटमेंट एंड सिलेक्शन का है। अगर आप गौर करो तो इस पे बहुत दफ़ा एमसीक्यूज आया भी है कि रिक्रूटमेंट की कितनी स्टेजेस हैं, सिलेक्शन की कितनी स्टेजेस हैं। तो बुक की हद तक बेटे आपकी रिक्रूटमेंट की तीन स्टेजेस हैं और सिलेक्शन की दो स्टेजेस हैं, ठीक है। टोटल पांच स्टेजेस का प्रोसेस है। अच्छा, रिक्रूटमेंट की स्टेज पे आए तो तीन स्टेजेस का जिक्र करता है वो। पहली में वो कहता है कि रिक्रूटमेंट में सबसे पहले ये देखना है agree the vacancy to be filled. सबसे पहले तो ये सोचना है ना कि यार जगह पे बंदा हायर करना है कि नहीं करना। पहले तो ये डिसाइड कर लो बंदा रखना भी है कि नहीं रखना। दूसरी बात, अगर रखना है तो भाई उसकी स्किल्स क्या हैं जो चाहिए। अगर तो ये तय कर लिए कि हाँ भाई जॉब है, जगह है, हमने एक बंदा हायर करना है, तो भाई वो जो बंदा हायर करना है उसकी स्किल सेट क्या होगा। और तीसरी बात जो आपने स्टेज में, रिक्रूटमेंट स्टेज में डिटरमिन करनी है, आपने इसको एडवर्टाइज करना है और लोगों को कहना है आओ भाई हाँ एप्लीकेशन जमा कराओ, अप्लाई करो। वो लिखते हैं ना apply online at the given email address, अपना सीवी भेजें, अपना रिज्यूमे भेजें। वो इसीलिए लिखते हैं कि ये रिक्रूटमेंट की तीसरी स्टेज है। क्या बात समझ आ गई यहाँ तक? चौथी स्टेज स्टार्ट हुई थी सिलेक्शन की। क्या अब आगे स्टार्ट हो गया कॉन्सेप्ट कि भाई अब सीवीज आ गई हैं, सौ आ गई हैं, क्या करना है अब सौ में से शॉर्ट लिस्ट करो, इसमें से देखो कौन सी रेलिवेंट है। हो सकता है कई पाकिस्तानी में ऐसे अक्लमंद लोग हैं, <clears throat> सीवी आपने दी होती है कि इंजीनियर चाहिए और अप्लाई कर रहा होता है चार्टर्ड अकाउंटेंट या बी कॉमर। वो भाई पढ़ तो लो अच्छी तरह कि आपके रेलिवेंट है भी कि नहीं जॉब, ठीक। समटाइम्स ऐसी हरकतें करते हैं लोग, अन्य वाह सीवी अप्लाई करते हैं, जॉब अप्लाई करते हैं, उन्हें ये भी नहीं पता होता कि गलत जगह पे अप्लाई कर रहे हैं। तो इसमें फिर शॉर्ट लिस्ट की जाती है। हो सकता है अगर सौ सीवीज आई हैं तो पच्चीस तो वैसे ही फालतू हों, गलत आई हों। किसी ने बी, हमने एम को एम बी ए मांगा था, बी कॉमर ने अप्लाई कर दिया तो बी कॉमर तो गया। तो एम बी ए वाली हो सकता है सौ में से पचास हो, आधे तो वैसे फिल्टर हो गए। This is what we call short listing, ठीक है। अब मैंने पहले फिल्टर लगाया और ये निकल गए। अब अगला फिल्टर है पचास का। मैं पचास में से देखूंगा कि सेकंड फिल्टर लगाता हूं कि यार मैंने मांगा था तीन साल का एक्सपीरियंस, किस किस पे तीन साल का, हो सकता है दस लोग और निकल जाएं, अब रह गए बाकी चालीस लोग। अब मैं चालीस का इंटरव्यू लेता अच्छा नहीं लगूंगा, तो फिर एक तरीका क्या है कि चालीस का बुला के टेस्ट करवा लेता हूं, एक आसान हल। उस टेस्ट में एक और फिल्टर लग जाएगा, उसमें से चालीस में से बीस और फेल हो गए, अब रह गए बीस। अब मैं बीस को बुला सकता हूं। अब मैं बीस का करूंगा एक फर्स्ट इंटरव्यू जो मैं मैनेजर नीचे वाले लेयर पे करवाऊंगा, ताकि नीचे वालों का टाइम सस्ता है, वो लोग करें। <clears throat> वो उसका डिटेल इंटरव्यू करेंगे, <clears throat> उसका, उसका टेक्निकल क्वालिफिकेशन देखेंगे, उसकी एजुकेशन देखेंगे, उससे क्वेश्चनिंग करेंगे टेक्निकल नॉलेज के। बात समझ आ रही है? वो एक डिटेल इंटरव्यू होगा बीस तीस मिनट का।
उसमें वो इनिशियल स्क्रीनिंग प्रोसेस करेंगे कि हाँ भाई ये बंदे के पास जो बातें सीवी में लिखी हैं वो सही है, रिज्यूमे में लिखी हैं, ठीक है कि नहीं है। वो सिलेक्शन प्रोसेस है फर्स्ट, ठीक। तो उसमें और लोग फिल्टर हो जाएंगे, अब रह जाएंगे चार पाँच सात, मैं उन सात का इंटरव्यू लूंगा सेकंड टाइम, फिर मैं देखूंगा हाँ अब इन सात में से बेस्ट कौन है। क्या मेरी बात समझ आई है? सो अल्टीमेटली अक्सर आप ऑर्गेनाइजेशन में देखते हो इंटरव्यू वन, इंटरव्यू टू, वन जो होता है वो एचआर के साथ या, और फिर एक और बात <clears throat> इंटरव्यू टू हायर अप के साथ होता है। एक और मजेदार बात, समटाइम्स जॉब बड़ी हो तो लोग भी पैनल बैठता, इंडिविजुअल इंटरव्यू नहीं लेता, पैनल इंटरव्यू होता है। पैनल में एक से ज्यादा लोग, एचआर का एक बंदा बैठ जाता है, एक बंदा अकाउंट्स का बैठ जाता है, अगर सेल वाला है तो एक बंदा सेल का बैठ जाता है। बात समझ आ रही है? अगर आप सेल एजेंट हायर कर रहे हो तो सेल का एक बंदा बैठ जाएगा उसकी स्किल्स देखने के लिए। मेरी बात समझ आ रही है? तो ये है initial select candidate for interview या शॉर्ट लिस्टिंग, और आखिर में सिलेक्शन इंटरव्यू किए जाते हैं और उनको जॉब ऑफर की जाती है टू द सिलेक्टेड कैंडिडेट। क्या मेरी बात समझ आ गई? सो ये पांच स्टेजेस हैं रिक्रूटमेंट एंड सिलेक्शन की। यहां तक बात समझ आ गई? <clears throat> चलिए बस यहीं तक इख्तिताम करते हैं। <clears throat> कोई नहीं, ओके, अल्लाह ताला सबको शांति फरमाए। Thank you.